नमस्कार मित्रों, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे ऐसे सेगमेंट पर जो हर किसी upsc एस्पिरेंट या जो भी को तैयारी करता है बच्चा, उसके जहन में हो जाना चाहिए। कभी-कभी हम बहुत सारी गलतियों से हम सीखने का प्रयास कर लेते हैं। गलतियां दो प्रकार की हो सकती हैं, यदि हम दूसरे की गलतियों सीखें तो अच्छा रहेगा, और अगर अपनी गलती करके सीखेंगे तो उसमें लॉन्ग टाइम आपको लग जाएगा। तो मैं अपने इस अनुभव की पाठशाला से कुछ जो गलतियाँ रही हैं, या कहा जाए जो एक रियल एस्पिरेंट के दुनिया में हमेशा हर किसी विद्यार्थी के सापेक्ष में होती हैं, उनकी मैं चर्चा करूंगा। क्योंकि हमेशा आपको इतना वक्त नहीं है, आदमी इस समय बेसिकली अपने आप को स्मार्ट वर्क करने की तरफ नहीं मूव ऑन कर रहा है। फ़ोन स्मार्ट हो गए हैं, स्मार्ट शहर हो रहे हैं, स्मार्ट देश हो रहे हैं, स्मार्ट सारे कागज़ हो रहे हैं। तो मेरा मानना है कि upsc के एस्पिरेंट को भी स्मार्ट होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि आपको हमेशा दूसरों की गलती सीखने का प्रयास करके अपने आप को सही डायरेक्शन में चलाना चाहिए। तो एक पहली जो गलती होती है, सबसे बड़ी गलती जो हर किसी एस्पिरेंट के दिमाग में रहती है, वो गाइडेंस की। ये सबसे बड़ी गलती है। देखिए होता क्या है, जब भी upsc के एस्पिरेंट इस दुनिया में कदम रखता है तो पहले अपने आप को एक सहारे के लिए कहीं ना कहीं बांधने का प्रयास कर लेता है। और upsc ये वो यात्रा है जहां सिर्फ डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट है, सहारे की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो पहला कदम कहाँ रखता है, वो कोचिंग में रख देता है, पहली बात। और कोचिंग में जाने के बाद ये मान लेता है कि यहाँ पे जो पढ़ाया जा रहा है वो एग्जाम के लिए इतना बेनिफिट है कि सारा कुछ यहीं से आने वाला है। और यहाँ जो लोग पढ़ा रहे होते हैं वो अपने आप को इस तरीके से रिप्रेजेंट कर देते हैं कि हाँ आईएएस तो बस अब तुम, जैसे एक बजाज एलियंस कंपनी होती है, बड़ी बड़ी एलआईसी कंपनियां होती हैं, आपको 10 दिन में 20 दिन में मालामाल करने का प्रयास कर लेती हैं। ऐसे यहाँ की जो कोचिंगें हैं आपको ये डायरेक्शन दिखा देती हैं कि अब तुमको आईएएस बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो पहली बात, आप पहले अपने आप को जजमेंट करिएगा कि जो कोचिंग है मेरे लिए लायक है या नहीं है, क्योंकि आज के समय इस भ्रमजाल की दुनिया में कोचिंग का ऐसा एक पिटारा सा खुल चुका है, हर आदमी कोचिंग लेके बैठा हुआ है। लेकिन कोच का मतलब ये होता है कि आपको एक डायरेक्शन दे सके। तो यहाँ कई प्रकार की कोचिंग का मतलब जरूर नहीं है, कोचिंग से जरूर है हमके पास एक कोच होना चाहिए। आप सोचो, अगर कोच का मतलब है कि आपको सही डायरेक्शन दे सके, आपको डायरेक्शन बेस्ट नहीं मिलेगी तो क्या होगा, आप यहाँ से सारी चीज़ें बेहतर नहीं कर पाएंगे। तो कोच होने का मतलब है कि आपका मेंटोरिंग करना, आपको डायरेक्शन देना, आपको समय समय पर करना। और जब यहाँ 700 हज़ार बच्चे बैठ के पढ़ेंगे किसी कोचिंग में, आपको डायरेक्शन का मतलब है कि क्या एक व्यक्ति जो वहाँ बैठा हुआ है हर किसी व्यक्ति की इंडिविजुअल आइडेंटिटी को क्लेरिफाई कर पा रहा है कि जो इस बच्चे के अंतर्गत क्या कमियाँ हैं, इस बच्चे के अंदर क्या कमियाँ हैं, उसको हम लोग निखार नहीं पाते। तो पहले सबसे बड़ी गलती यही होती है कि बच्चा अपने आप को इस फील्ड में आने के लिए, गार्जियंस भी यही चाहते हैं कि बच्चे के जो गार्जियंस होते हैं, मैं बहुत सारे गार्जियंस से मिला हूँ, मैं जानता हूँ, वो यही चाहते हैं कि पैसे के बल पर कोचिंग करा के हम बच्चे को आईएएस करा देंगे। सचेत हो जाइएगा, सबसे बड़ी गलती हमारी यही है कि जिसके पास बेस्ट डायरेक्शन नहीं होगी। डायरेक्शन का मतलब बेस्ट आपके पास कोच नहीं होगा, तो जो यात्रा है, इस यात्रा की जो दूरी है, ये स्ट्रक्चर है, वो चेंज हो जाएगा। तो पहली गलती सबसे बड़ी एस्पिरेंट यही करता है, गाइडेंस को बेस्ट नहीं चुनता है। वो लग जाता है एक प्रकार से भ्रम जाल की दुनिया में। तो पहले सचेत हो जाओ। मैं इसके बारे में पूरी वीडियो बनाऊंगा कि कोचिंग का चयन कैसे करें, कोचिंग कौन सी करनी चाहिए, कौन सी नहीं करनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आपके सामने रखूंगा। दूसरी गलती होती है जो जब स्टार्टिंग करते हैं एस्पिरेंट यहाँ पे, तो उनका एक वाई क्लियर नहीं होता। क्यों मुझे करना है, वाई आईएएस क्यों बनना है, इसका रीजन क्लियर नहीं होता है। कहा जाए तो 10% बच्चे ही वाई क्लियर रखते हैं। अगर आप जानते हैं कि upsc की इस यात्रा में लगभग प्रीलिम्स में 10 से 11 लाख बच्चे फॉर्म एनरोल करते हैं, लेकिन 5 से 6 लाख बच्चे ऐसे होते हैं प्रीलिम्स में ही नहीं जा पाते हैं। इसका मतलब है कि उनका वाई क्लियर नहीं था। बाकी जो बचे बच्चे हैं उसमें से भी लगभग कहा जाए 10 से 12 हज़ार बच्चे जो होते हैं प्रीलिम्स क्वालिफाई करते हैं। तो बाकी बच्चों का क्या रहा, ठीक है, ये मान लेते हैं कि 20 से 30 हज़ार बच्चे ऐसे होते हैं उनका वाई क्लियर होता है। तो हमने क्या किया है, इस वाई को आज में कन्वर्ट कई हिस्सों में कन्वर्ट कर दिया है। कभी-कभी बच्चे अपने पेरेंट्स के ऊपर थोपे गए सपनों को लेके अपना बोझ उठाने का प्रयास कर लेते हैं। मम्मी पापा के सपनों को पूरा करना है, मम्मी पापा का ड्रीम था ध्यान रखना कि मेरा बेटा आईएएस बनेगा, मेरा नाम रोशन करेगा। नहीं भाई, तुम्हें नाम रोशन के लिए 10-20 दिन अखबारों में आ जाओगे कि फला आदमी का बेटा आईएएस बन गया, लेकिन आपको इस लंबी जर्नी में समाज की सेवा करनी है। आप लवासना में ट्रेनिंग करने के बाद समाज में आओगे, क्या आप परिवर्तन देखना चाहते हो, क्या आपको देश देखना का निर्माण का होना चाहिए, ये नहीं पता होगा। तो क्या होगा, आपका वाई क्लियर नहीं है, डिमोटिवेट हो जाओगे। मम्मी पापा के सपने को लेकर कब तक अपने आप को मोटिवेट रखोगे। सबसे बड़ी बात है कि आज के समय सोशल मीडिया ने जो ये रील चल रहा है, जो बाकी चीज़ चल रही है, इसके रुतबे ने कहीं ना कहीं बच्चों के अंतर्गत एक नकारात्मक भाव भी पैदा कर दिया है। यहाँ बच्चे यहाँ से रुतबा देखकर या वहाँ से उनका एक स्टैंडर्ड देखकर क्या उनकी वैल्यू होती है, या कहा जाए तो वहाँ पैसा देखकर, ये सब चीज़ें यहाँ खींचे चले जाते हैं। और सोशल मीडिया के माध्यम से क्या होते हैं, अपने सपने को पनपा लेते हैं। वो लगातार जब सोशल मीडिया से सपना जो पनपता है वो बार बार टूटता रहता है, यहाँ पे चकनाचूर होता रहता है। तो ज़रूरी है पहले अपने आप वाई क्लियर कर लो कि तुम्हें क्यों करना है। बहुत सारे बच्चे की किसी को नीचा दिखाने के लिए आईएएस करना है, पीसीएस करना है, उसके लिए लेके सपने को यहाँ आ जाते हैं। लेकिन यार दोस्तों, थोड़ा सहज हो जाइएगा। किसी दूसरे के द्वारा या अगर हम सपना लेके चल रहे हैं तो लंबे समय तक उसका बोझ नहीं उठा पाएंगे। अगर आप यहाँ पे सक्सेस रेट देखा जाए, जो भी लोग सफल हुए हैं अभी तक का, उनका तुम सोशल अकाउंट खोल के देखेंगे तो वहाँ वो सोशल अकाउंट में तो होंगे, लेकिन लंबे लंबे समय तक ध्यान रखना वो एक्टिव नहीं होंगे, उस रील की दुनिया में नहीं होंगे, वो Facebook की दुनिया में बहुत कम होंगे। तो यानी लिमिटेड टाइमिंग को उसने उन्हें बाउंड कर रखा होगा। लेकिन आज के समय जो युवा है वो अपना टाइमिंग कह सकते हैं पूरा यही देने का प्रयास कर रहा है कि भैया मुझे बस आईएएस बनना है, स्टेटस लगाता है, तैयारी जहाँ जहाँ करता है उसका रील बनाता है, ये सारी चीज़ें उसने यहाँ इन्वॉल्व कर ली। तो यानी उसका वाई क्लियर नहीं है, उसका काम कुछ और है। तो पहले अपने upsc एस्पिरेंट की यात्रा में अपना वाई क्लियर करें। अगर वाई क्लियर नहीं होगा, ये गलती करेंगे, आप upsc एग्जाम का भी क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। तीसरा पॉइंट यहाँ से आता है कभी-कभी हम लोग यहाँ पे शॉर्टकट मारने का प्रयास कर लेते हैं upsc की यात्रा में। शॉर्टकट का मतलब है कि जब आप तैयारी कर रहे होते हैं तो हमें समस्या यह जाती है कि हम आज के बाजार के दौर में टीचर ने कह दिया एनसीईआरटी फला एनसीईआरटी पढ़ लेना, फला बुक पढ़ लेना, फला नोट्स पढ़ लेना, यहाँ से हो जाएगा। लेकिन वहाँ एक छोटी सी बात सोचिएगा, upsc वो जर्नी है जहाँ हमेशा upsc जो एग्ज़ाम है वो कभी किसी को अपने पीछे आने देता नहीं है, वो अपना प्लेटफॉर्म चेंज करता रहता है। तो जब तक आप पूरे टॉपिक को समझ विकसित नहीं कर पाएंगे, जब तक आप पढ़ाई करने का पूरा एक जाल नहीं बिछा पाएंगे, तब तक आप एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर सकते। तो यानी पढ़ाई का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। यहाँ से लास्ट में अभी प्रीलिम्स आने वाला अट्ठाईस मई में, तो कुछ कोचिंग वालों ने, कुछ नोट्स टीचर्स वगैरह ने, या कोई जो मेंटोर हैं, जो कोच हैं, उन लोगों ने ये कहना स्टार्ट कर दिया होगा कि लीजिएगा पाँच सौ क्वेश्चन है, यहाँ से पचास क्वेश्चन फंस जाएंगे। तो मजे की बात तो ये निकल के आ जाती है कि अगर पाँच सौ में से पचास फंस रहे हैं, upsc तो यही चाहता है भैया अट्ठानवे, नाइन्टी अराउंड जाती है मेरिट, तो भैया वहाँ तो पैंतालीस क्वेश्चन सही करने के लिए बोल रहा है। उनसे बोलो कि तुम्हारे यहाँ सारे स्टूडेंट सफल क्यों नहीं हो रहे प्रीलिम्स में। तो यहाँ शॉर्टकट मारने का बिल्कुल प्रयास ना करें। शॉर्टकट का मतलब है कि किसी के नोट्स ना पढ़ें यार, मेरा मानना ये है। खुद के अपने नोट्स बनाइएगा, खुद के एनसीईआरटी पढ़ने का प्रयास करें, एडवांस बुक पढ़ने का प्रयास करें, तो यहाँ जो जाल बिछेगा वो बड़ा ज़बरदस्त तरीके निकल के आएगा। तो ये ज़रूरी है कि तुम्हें क्या नहीं पढ़ना है और क्या पढ़ना है, इसके बीच का जो गैप है इसको जानना बहुत ज़रूरी है। हम पढ़ना स्टार्टिंग कर लेते हैं, लोग लक्ष्मी के कांत ले आते हैं, पेज टू पेज पढ़ लेते हैं, कवर टू कवर पढ़ लेते हैं, क्या वहाँ से प्रश्न सारे एग्जाम में आते हैं? सोचिए, थोड़ा समझिएगा। हम अपने दायरे को नहीं बढ़ाते, हम यहाँ पे कि दो दिन में इसको भी रेडी कर लेंगे, दो दिन में इसको भी रेडी कर लेंगे, ये हो ही नहीं पाता है। तो ज़रूरी है अपने आप को शॉर्टकट के चक्कर में ना डालिएगा, एक प्रकार से एक लॉन्ग टाइम गोल सेट करिएगा कि मुझे इस टॉपिक में इतनी चीज़ें फिल्म बनानी है, अगर उसको कर पाएंगे तो आप आराम से इसको कर पाएंगे। तीसरा पॉइंट, हर कोई बच्चा यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक ऐसी अप्रोच बनाता है, वो हमेशा जब यहाँ पे इस फील्ड में आता है तो क्या करता है, एक अप्रोच के साथ माध्यम से उसके अंदर एनर्जी होती है, उसके अंदर ऊर्जा भी होती है, सारी चीज़ें इन्वॉल्व हो जाती हैं। तो ये सोचता है कि बस आराम से मैं कर लूँगा, इस साल नहीं अगले साल कर लूँगा, अगले इस अगले साल नहीं अगले साल कर लूँगा। तो एक कैजुअल अप्रोच को अपनाता है, यानी उसका एक डेडिकेशन नहीं होता। जब माइंड को तुमने कमांड कर दी कि मैं आराम से करना चाहता हूँ, तो माइंड उस पर उस तरह से काम नहीं करेगा। अपने आप को जब डेडिकेशन के साथ आप लगेंगे तो तैयारी करने का मतलब है कि जब आप दो हज़ार तेईस देंगे, दो हज़ार चौबीस देंगे, दो हज़ार पच्चीस देंगे, तो उसमें क्या होगा, आपको उसके अनुभूत तैयारी करनी पड़ेगी, आपको प्लान सेट करने पड़ेंगे, आपको वीकली प्लान सेट करना पड़ेगा, आपको मंथली प्लान सेट करना पड़ेगा, आपको ईयरली प्लान सेट करना पड़ेगा, आपको डे वाइज प्लान सेट करना पड़ेगा। तो प्लान कई प्रकार के सेट करने पड़ेंगे, तो हमें इसे कैजुअल नहीं लेना है। फिर एक पॉइंट यहाँ से निकल आता है कि भैया अभी तो मेरा फर्स्ट ईयर है, अभी सेकेंड ईयर है। कभी भी तैयारी का अगर आप पाँच साल में तैयारी कर लेंगे तो कभी भी ध्यान रखिएगा पूरा प्लान उसको सेट नहीं कर पाएंगे आप, तो क्या होगा, प्रीलिम्स क्वालिफाई, मेंस क्वालिफाई होगा ही नहीं आपका। तो जरूरी है एक ऐसी अप्रोच के साथ तैयारी करिएगा आपका टारगेट लेके कि 2024 देना है तो 2024 फर्स्ट और लास्ट है हमारा, 2025 फर्स्ट और लास्ट है हमारा। हाँ, वो सौभाग्य की बात है, आगे अगर कुछ ऐसी दुर्घटना घटना घटती है कि उसको हम लोग आगे क्या करेंगे, लेकिन एक बार अपना 100% देने का प्रयास करें, उसको कैजुअल फॉर्मेट में ना लेने, मेरा मानना है। अगर कैजुअल फॉर्मेट में आप ले लेंगे तो क्या होगा, समस्याएं पैदा हो जाएंगी, आप यहाँ पे माइंड को कमांड नहीं दे पाएंगे, इस तरीके से हम लोग कर नहीं पड़ पाएंगे। और अगला जो गलती रहती है हर किसी एस्पिरेंट की, वो रहता है पेशेंस की कमी, धैर्य की कमी। ध्यान रखना, धैर्य बहुत जरूरी चीज़ है यहाँ पे। अभी धैर्य कई प्रकार से होता है। कभी-कभी बहुत सारे एस्पिरेंट क्या होते हैं, कहा भी जाता है कि आपको एजुकेशन ग्रहण करने के लिए आपका शरीर जो है स्वस्थ होना चाहिए, तभी वो अच्छा बेहतर काम कर पाता है। तो हम बहुत सारे एस्पिरेंट क्या करते हैं, इस दुनिया में आने के बाद अपने आप सबको न्यौछावर कर देते हैं। कोई गेम नहीं खेलते हैं, कोई खाना अच्छा नहीं खाते हैं, कोई यहाँ पे टहलते नहीं हैं, अपना डे बाय डे का प्लान इतना व्यस्त रख लेते हैं कि हाँ चौबीस घंटे कमरे में रहना, बाहर नहीं निकलना, अगर बाहर निकलेंगे तो हवा लग जाएगी, upsc क्वालिफाई नहीं होगा उससे करने से। थोड़ा सहजिएगा, थोड़ा ठहरिएगा। upsc स्मार्ट वर्क चाहता है, नॉलेज के साथ जो एडवांस चीज़ें हैं उसको स्टैटिक पार्ट से डायनेमिक पार्ट पर जोड़ते हुए आपको कवर करनी है। इसका मतलब यह है कि आपको अंदर मोटिवेट कब हो पाएंगे, जब आप बाहर के माहौल को भी बेहतर एक्सेप्ट करेंगे। तो यहाँ पेशेंस का मतलब है कि यहाँ तैयारी करते समय आपको प्लान सेट करने के साथ साथ अपनी जो अदर एक्टिविटीज़ हैं जो आपको मोटिवेट भी करती हैं और आपको एनर्जी भी देती हैं, उनमें भी आपको लिप्त रहना है। जैसे मान लीजिए किसी का मन करता है कि मुझे गेम खेलना बड़ा अच्छा लगता है, तो ठीक है, आपको लगता है कि आप डे बाय डे टाइम नहीं दे सकते तो वीकली टाइम दीजिएगा। आपको लगता है मुझे खाना अच्छा लगता है तो आप डे बाय डे अगर अच्छा नहीं खा सकते तो आप वीकली खाइएगा। तो यहाँ अगर सेट करेंगे तो इससे क्या होगा, खान पीन को साइड में या फिर खेल कूद को साइड में नहीं रखना है, उसको साथ लेके चलना है। तो इसका मतलब है कि आप हमेशा डेडिकेट हो गए लगने का पर्पस है कि हर चीज़ को मेंटेन करेंगे। आप अधिकारी बनेंगे ब्यूरोक्रेट, अब, अब बोलिए डीएम साहब आप बन चुके हो, तो उससे क्या होगा, आपसे कोई पूछ रहा है भैया सारा काम कैसे व्यवस्थित करते हो, तो भाई उसको शाम को खाना भी है, बच्चों को टाइम भी देना है, अपना समाज को भी देखना, अपने वर्क भी देखना है, सारे काम बैलेंस क्यों करता है, इसीलिए ना कि वो जान चुका है। तो आपको चीज़ों को बैलेंस करना है। तो कुछ ये गलतियां हैं जो विद्यार्थी को नहीं करनी है, गाइडेंस बेस्ट रखना है। नंबर टू, आपको स्टूडेंट्स की जो अप्रोच है, स्टूडेंट का जो एक प्रकार से विजन है, स्टूडेंट की जो एक प्रकार से मैं कह सकता हूँ आपका एम है, वो क्लियर होना चाहिए कि वाई मुझे क्यों करना है। और तीसरा पॉइंट यहाँ से आता है कि हमें कैजुअल अप्रोच रखनी है कि भैया मुझे ये कैजुअल जो अप्रोच नहीं रखनी है, मुझे इस साल देना है, इस साल देना है। इसका मतलब ये नहीं आराम से दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं, पापा के पास बहुत पैसा है। भाई बड़ी दिक्कतें आ जाती हैं, पैसा बेशक हो लेकिन दिमाग नहीं है हर किसी के पास, इसलिए ध्यान से और अपना शॉर्टकट मत मारिएगा पढ़ाई का कि सोचो कि कुछ दिन में हम लोग यहाँ से शॉर्टकट मार देंगे, ये हम नहीं कर पाएंगे। उसके बाद अपने जीवन में यहाँ फिक्स प्लान रखिएगा कि मुझे डे, इस डे में क्या करना है, इस वीक में करना है, इस महीने में क्या करना है, इस साल में क्या करना है, ये चार पांच सेट करके डायरी में कन्वर्ट कर लीजिएगा। और पेशेंस के साथ आराम से सब चीज़ों को बैलेंस करते हुए आप हेल्थ को भी ठीक रखिएगा, आप अपनी हॉबीज़ को भी पन पाइएगा। ये सब चीज़ करेंगे तो फिर जो तैयारी है आपके ऊपर बोझ नहीं बनेगी। तो मैं हमेशा कहता हूँ तैयारी करने के लिए तैयार तैयार रहना सबसे बड़ी जिम्मेदारी बन जाती है। जरूरी है तैयारी करने के लिए तैयारी कैसे की जाए, ये सबसे इंपॉर्टेंट पिलर बन जाता है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पर। कैसी लगी चर्चा एक बार कमेंट करके बताइएगा। इन गलतियों से आप बचिएगा। टीचर का मतलब है कि आप कोच अच्छा रखिएगा, चाहे वो टीचर का हो, चाहे फैमिली से हो, चाहे आपका कोई भी हो। कोच बेस्ट नहीं होगा तो आपके पास जो ट्रेनिंग करने की कला होगी वो बेस्ट नहीं बिल्ड हो पाएगी। इसलिए कोच ज़रूरी होता है रखना, लेकिन कोच बेस्ट होना बहुत ज़रूरी है, कोच रखना ज़रूरी नहीं, ध्यान रखना। क्लियर है? मिलते हैं अगले सेशन में। All the best, love you all, bye bye, take care.